हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ExamPlayer में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि अभी फिलहाल हम लोग क्या करने जा रहे हैं भाई साहब, तो अभी हम लोग देखने वाले हैं चैप्टर मंगलम, है ना। मंगलम का मतलब आखिर होता क्या है, आप सब जानते हो कि मंगलम का मतलब आखिर होता क्या है भाई। तो मंगलम का मतलब होता है कल्याणकारी। क्या होता है बाबू मेरे? कल्याणकारी होता है। यानी कल्याणकारी करने का मतलब जो सबका कल्याण करे, ठीक है सर, वो वाली बात है। तो हम लोग यहाँ पर आज संस्कृत का प्रथम पाठ पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम क्या है मेरे, जिसका नाम है मंगलम, ठीक है। तो सब कोई तैयार है और आज हम लोग शुरू कर रहे हैं। आज तारीख कितना हो गया मेरे दोस्त, तो तारीख तारीख हो गया आज चौबीस सात, ठीक है। हम यहाँ पर लिख देते हैं सर चौबीस सात दो हजार कितना मेरे दोस्त, बाईस, ठीक है। चौबीस सात दो हज़ार बाईस को हम लोग जो है ना ये शुरू कर रहे हैं अपना संस्कृत, ठीक है। देखते हैं कितना दिन में जो है ना समाप्त हो पाता है, ठीक है। तो बच्चों आ, हम लोग लिटरेचर पढ़ने वाले हैं और लिटरेचर में भैया हमारे टोटल मिला के अपना, यानी इस अगर विषय की बात करें तो टोटल मिलाकर चौदह चैप्टर्स है। कितने चैप्टर्स है? टोटल मिलाकर चौदह चैप्टर्स है। चौदह चैप्टर्स में भैया हमारे काफ़ी सारे प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं, ठीक है। अब प्रश्न कैसे पूछा जाता है, तो प्रश्न आपके टोटल हिंदी में पूछा जाता है, संस्कृत का एक भी प्रश्न बाबू मेरे नहीं पूछा जाता है, ठीक है। तो इसीलिए आपको लिटरेचर को थोड़ा सा अच्छे तरीके से पढ़ना होगा, पढ़ना होगा यानी उसका हिंदी समझना होगा, उसका भावार्थ समझना होगा, उसका अर्थ समझना होगा, ठीक है, उसकी व्याख्या समझनी होगी, तो जाके आप जो है ना आंसर्स कर पाओगे। तो संस्कृत के भैया हमारे आपके टोटल हिंदी में प्रश्न बाबू मेरे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए कभी कभी एक आध दो का जो है ना वो संस्कृत में भी पूछ लिए जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर भैया हमारे आपको हिंदी में ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसीलिए मेरे दोस्त प्यार से और ध्यान से जो है ना हर एक हर एक जो है ना शब्द को आप बारीकी से देखिएगा, उसका मतलब समझने की कोशिश कीजिएगा। तो चलिए भैया हमारे ये जो है ना सबसे पहले भैया हमारे आपके पास कुछ ये आ जाता है मेरे दोस्त, यहाँ पर श्लोक है, उसके कुछ अर्थ जो है ना यहाँ पर शब्दार्थ जो है ना वो दिए गए, ठीक है। अब श्लोक क्या कहता है, श्लोक को थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश करना, श्लोक याद करना जरूरी है क्योंकि खाली स्थान भरने के लिए आपको दे देता है, ठीक है। तो खाली स्थान भरने में भैया हमारे श्लोक का याद होना बिल्कुल जरूरी है। तो इसीलिए आप सबको जो है ना प्यार से बैठ के और देखिए, आराम से देखिए सर कि आखिर मतलब क्या, ठीक है। तो अब सुनिए, श्लोक को पढ़ने के लिए भैया हमारे शब्दों को तोड़ तोड़ के पढ़ना सीखिएगा आप लोग भी, ठीक है सर। शब्दों को तोड़िएगा सर, दो भाग में, तीन भाग में बाबू में तोड़ तोड़ के पढ़ा जाता है, आप सब जानते हो। तो इसीलिए मेरे दोस्त अच्छे तरीके से तोड़ तोड़ के इसको पढ़ना जो है ना आपको भी सीखना है। जैसे बात करें मेरे दोस्त, पहला श्लोक क्या कहता है अपने किताब का पहला श्लोक, यानी पहला चैप्टर का पहला श्लोक क्या कहता है मेरे दोस्त कि हिरण्मयन पात्रेण सत्य सापितम मुखम तत्वम पुष्णा वृणु सत्य धर्माय दृष्टते, है ना। यानी यहाँ पर भैया हमारे ये क्या कहा जा रहा है इसको समझने की कोशिश की जाए। इसमें सबसे पहले तो सबके यहाँ पे शब्दार्थ जो है वो दिया गया। हिरण्मयन का मतलब कहने का सोने सा, पात्रेण कहने का मतलब आवरण से या फिर ढक्कन से, सत्यस्य मतलब सत्य का, अपीतम मतलब ढका हुआ, मुखम मतलब मुख द्वार, या फिर तत् मतलब उससे, त्वम मतलब तुम, पूछा, ये शब्दार्थ जो है ना आप यहाँ से आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा कॉपी में अच्छे तरीके से, ठीक है, और इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि शब्दार्थ भी बाबू मेरे कभी कभी जो है ना वो पूछ दिया जाता है, तो इसीलिए आपको शब्दार्थ भी याद थोड़ा सा करना है, ठीक है। श्लोक को फिर से देखें, फिर व्याख्या पे हम लोग चलते हैं।
तो हिरम, ये हिरणमयेन पात्रेण सत्य सापितम मुखम तत्वम पुष्णावृतो सत्य धर्माय दुष्यते, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है मेरे दोस्त कि हे प्रभु, सत्य का मुख भी सोने जैसे पात्र से ढका हुआ है, इसलिए उस सत्य धर्म की प्राप्ति के लिए मन से मोह माया को त्याग कर दें, तभी सत्य की प्राप्ति संभव है। यानी प्रभु से भैया हमारे जो है ना ये आपसे आग्रह किया जा रहा है कि आजकल सत्य जो है ना, सत्य के ऊपर भी जो है ना वो आवरण डाल दिया गया है, सत्य किसी को दिखाई जो है ना वो दे नहीं रहा है। और आज जो है ना सबके मन में मोह माया जो है ना, सबके मन में भैया हमारे आज मोह माया है। तो अगर हमको जो है ना सत्य की प्राप्ति करनी है तो उसके लिए अपने मन से जो है ना क्या करना होगा, मोह माया को त्याग देना होगा। तो ये आग्रह भैया हमारे किससे, ईश्वर से किया जा रहा है। ये आग्रह आग्रह जो है ना वो भगवान से यही किया जा रहा है। इसकी व्याख्या की अगर बात करें मेरे दोस्त, तो ये प्रस्तुत श्लोक जो है, यानी इस श्लोक की बात कर रहे हैं, प्रस्तुत श्लोक जो है ना ईशावास्य उपनिषद, याद रखिएगा ये पूछा जाता है मेरे दोस्त, आपको श्लोक दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि ये किस जो है ना उपनिषद से लिया गया, ठीक है। तो आप अच्छे तरीके से याद रखिएगा, ईशावास्य उपनिषद से संकलित तथा मंगलम पाठ से लिया गया है। कौन सा ये श्लोक, जो श्लोक की बात हम लोग कर रहे हैं, यानी इस श्लोक की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये श्लोक भैया हमारे कहाँ से लिया गया है, तो ईशावास्य उपनिषद से लिया गया है, ठीक है, उससे संकलित है और मंगलम पाठ से है मेरे दोस्त, ठीक है। अब इसमें सत्य के विषय में ये कहा गया है कि संसारिक माया मोह के वशीभूत होने के कारण, ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्त, यानी इसका मतलब ये है कि संसारिक माया माया मोह, समझ रहे हो ना मेरे दोस्त, है ना, मोह माया यानी एक दूसरे के प्रति लगाव, यानी किसी चीज की चाह, वो होता है सर अपना माया मोह होता है, ठीक है। अब उसके अंतर्गत जो है ना वो वशीभूत होने के कारण जो है ना विद्वान भी उस सत्य की प्राप्ति जो है ना वो नहीं कर पा रहे हैं। यानी जीवन का जो सत्य है, मैंने आपसे कहा था ना सर कि गौतम बुद्ध को सत्य की प्राप्ति हुई थी, आपको मैंने कहा था, याद है आपको, मैंने कहा था, आपको याद है कि गौतम बुद्ध को सत्य की प्राप्ति हुई थी, आखिर वो क्या था सर? तो वही सत्य था सर, मोह माया से वो परे हो गए थे, है ना, मोह माया से वो परे हो गए थे, यानी मोह माया से बहुत ही दूर थे सर, है ना, और उस पर विजय यानी अपने या इंद्रियों पर उन्होंने विजय प्राप्त कर ली थी, ठीक है, और उनको सत्य की प्राप्ति हुई थी। वही वाला बात यहाँ पर भी कहा जा रहा था, ठीक है। तो आज की बात करें मेरे दोस्त, तो संसारिक मोह माया से वशीभूत होने के कारण विद्वान भी सत्य की प्राप्ति जो है ना आज नहीं कर पाते हैं, क्योंकि संसारिक चकाचौंध में वह सत्य इस प्रकार ढक जाता है कि मनुष्य मनुष्य जीवन पर्यंत अनावश्यक भटकता रह जाता है। इसलिए ईश्वर से प्रार्थना की गई है कि हे प्रभु, उस मोह माया से, उस मोह, उस माया से मन को हटा दो, ताकि परमपिता परमेश्वर से साक्षात्कार हो सके, यानी हम लोग आमने सामने जो है ना मिल सके, ठीक है। अर्थात जीव प्रभु का दर्शन पाकर जीवन मरण के फंदे से मुक्त हो सके। जिस दिन आपको आपके मन से मोह माया निकल जाएगा, उस दिन जीवन मरण में कोई अंतर आपको महसूस नहीं होगा, और उसी को हम लोग कहते हैं सर मोक्ष की प्राप्ति, है ना, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, मोक्ष की प्राप्ति हो गई, ठीक है। तो भैया हमारे यहाँ पर वही बताएगा। तो फिर से एक बार सुन लो मेरे दोस्त कि क्या कहा गया है। इसमें यह कहा गया है मेरे दोस्त कि आज जो है ना, आज जो सत्य का मुख जो है ना सोने जैसे पात्र से ढका हुआ है, यानी मोह माया से ढका हुआ है सर।
किससे ढका हुआ है? मोह माया से ढका हुआ है, ठीक है, जिसके कारण से सत्य धर्म की प्राप्ति जो है ना वो नहीं हो पाती है। इसलिए प्रभु से आग्रह किया गया है कि हे प्रभु, हमारे मन से मोह माया को त्याग कर दीजिए, जिससे जो है ना हमें सत्य की प्राप्ति हो पाए, ठीक है। इसमें प्रभु से आग्रह जो है ना वो किया गया है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, एक बार पढ़िएगा इसको जरूर, ठीक है। मैं तो जल्दी से बताओ फटाफट, यहाँ तक चीजें क्लियर? अगर चीजें क्लियर है तो कमेंट बॉक्स में जरूर एक बार बताइएगा, ठीक है। चलिए मेरे दोस्त आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या, सॉरी अगला जो है ना श्लोक क्या कहता है समझने की कोशिश कीजिएगा। अगला श्लोक कहता है अणो अणियान, ध्यान से सुनिएगा मेरे दोस्त, यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है सर। अरुण रणियान महतो महियान आत्मा से जंतो निहितम गुहायाम तम क्रतु पश्यति वीत शोक धातु प्रसादान धातु प्रसादान हिमात्मना, ठीक है। देखना यहाँ पर धातु प्रसादान हिमान, देखना हिमान मात्मना, ठीक है, तोड़ तोड़ के पढ़ना है सर, ठीक है। धातु प्रसादान हिमान मात्मना, ठीक है। तो क्या क्या हो गया सर ये धातु प्रसाद, धातु प्रसादान हिमान मात्मना, ठीक है। ऐसे बाबू में तोड़ तोड़ के पढ़ना आपको, छोटे छोटे शब्दों में बाबू मेरे क्या करना आपको तोड़ना, तोड़ तोड़ के बाबू मेरे उसको पढ़ने की कोशिश करना, ठीक है। फिर से एक बार श्लोक पढ़ेंगे हम लोग। अणो अणियान महतो मह्याम आत्मा से जंतो निहितम गुहायाम, है ना, आत्मस्य जंतुर जंतुर निहितो गुहायाम, उसके बाद से तमा क्रतु पश्यति वीत शोको धातु प्रसादान, देखो मेरे दोस्त धातु प्रसादान हिमान मात्मना, ठीक है, ठीक है। अब इसमें आपको जो है यहाँ पर कुछ शब्दार्थ दिया गया, आप उसको पढ़िएगा। सुनिए मतलब क्या है इसका, इसका मतलब यह है मेरे दोस्त कि जीव के हृदय रूपी गुफा में अणु से भी छोटा, यानी एटम की बात हो रही है सर, अणु से भी छोटा सूक्ष्म तथा महान से महान जो है ना आत्मा विद्यमान रहती है सर। क्या विद्यमान रहती है बाबू, जल्दी से बता दो सबको मिलकर। तो गुरुजी आत्मा विद्यमान रहती है। कहाँ विद्यमान रहती है? तो हृदय रूपी गुफा में। कहाँ विद्यमान रहती है? तो हृदय रूपी गुफा में भैया मेरे महान से भी महान और सूक्ष्म से भी सूक्ष्म आत्मा जो है विद्यमान रहती है। और उस परम सत्य के दर्शन मात्र से ही ना जीव शोक रहित हो होकर परमात्मा में एकाकार हो जाता है, यानी परमात्मा में विलीन हो जाता है। जैसे हम लोग अपने आत्मा को देखते हैं, जैसे हम लोग अपने आत्मा को भैया हमारे देख लेते हैं, अब कैसे देखोगे मैं दोस्त? तो मन की आंखों से देखा जाता है आत्मा को, ठीक है सर। मन की आंखों से आत्मा को जैसे हम लोग देख पाते हैं, आत्मा को देखने का मतलब क्या सर? वास्तविकता को देखना है ना, अपने अंदर छुपी हुई वास्तविकता को देखना कि हमारे अंदर क्या बुराइयां है, क्या अच्छाइयां है, ठीक है। अगर आप उससे भैया मतलब जो है ना, अगर आप जो है ना आ, मतलब अगर आप उससे जो है ना, अगर आप उसको अगर जान गए आप, तो भैया हमारे आप किससे मिल लेंगे? सीधे सीधे आप जो है ना परमात्मा में एकाकार हो जाएंगे, परमात्मा में आप जो है ना जाकर मिल जाएंगे, विलीन हो जाएंगे, कुछ ऐसा। अब इसकी व्याख्या की अगर बात करें मैं दोस्तों, देखो जरा ध्यान से और प्यार से देखना यहाँ पर।
कि ये श्लोक कहाँ से लिया गया है, किस श्लोक की बात कर रहे हैं, तो हम इस श्लोक की बात कर रहे हैं, ठीक है, इस श्लोक की बात कर रहे हैं, किताब अपने सामने रखिएगा। अब इस श्लोक में क्या कहा गया है कि ये श्लोक जो है ना कहाँ से लिया गया भैया, हमारे प्रश्न पूछा जाता है यहीं से, याद रखना। प्रस्तुत श्लोक जो है ना वो लिया गया है कठोपनिषद से, है ना, कहाँ से लिया गया, कठोपनिषद से। और किस पार्ट से लिया गया सर, तो मंगलम पाठ से लिया गया है। इसमें आत्मा के स्वरूप एवं निवास के विषय में जो है ना वो बताया गया है। विद्वानों का कहना है कि आत्मा मनुष्य हृदय में सूक्ष्म से भी सूक्ष्म तथा महान से भी महान रूप में स्थित रहता है सर। न कहता है, आप एक चीज आप फील कीजिएगा इस चीज को सर, एक चीज इस, इसको फील कीजिएगा आप लोग, अगर फील करते होइएगा तो फील कीजिएगा जरूर, अगर आपके पास संवेदना है तो, कि कभी भी आप गलत काम करने जाते हो ना सर, एक अंदर से आवाज आता है, आता है ना कि नहीं ये गलत है, सच बताना, भले ऊपर से मन उसको दबा देता है, ठीक है, इस चीज को फील करना। जब कभी भी आप, आप गलत काम करने जाते हो, मतलब आपके जाने अनजाने भी हमने वो गलत नहीं है, लेकिन आप उसको करने जा रहे हो तो अंदर से एक आवाज आता है, ठीक है, कि नहीं यार ये गलत है, छोड़ देना चाहिए, ठीक है, नहीं करना चाहिए, छोड़ देना चाहिए। या फिर बाद में भी अफसोस होता है कि नहीं यार नहीं करना चाहिए था, ठीक है, वो आत्मा की आवाज़ है। किसकी आवाज़ है मेरे दोस्त? वो आत्मा की आवाज़ है। आत्मा कभी गलत करने के लिए आपको मजबूर कर ही नहीं सकता, ठीक है सर। तो वही वाला बात कहा जा रहा है सर, आत्मा जो होता है वो महान से ही महान होता है, ठीक है। जब जीव शोक रहित होकर अर्थात संसारिक माया मोह का त्याग कर हृदय स्थित आत्मा से साक्षात्कार करता है, तब उसकी आत्मा महान परमात्मा में मिल जाती है और जीव सारे संसारिक बंधनों से मुक्त हो जाता है, यानी उसको मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। ध्यान से सुनना, यहाँ पर आत्मा को ही सत्य कहा गया है, है ना, आत्मा को ही सत्य कहा गया है। वो बताता है अंदर से भैया हमने, वो कहता है कि ना गलत कर रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। आप लोग भैया मैं जिस दिन पढ़ाई नहीं करते हो, ईमानदारी से बताना, जिस दिन पढ़ाई नहीं करते हो उस दिन क्या लगता है आप लोगों को यार आज हम लोग ने पढ़ाई नहीं किया, बहुत बुरा लगता है। जिस दिन दो घंटा पढ़ लो, तीन घंटा, चार घंटा पढ़ लो, वो देखना मन कितना खुश रहता है, अंदर से आवाज आता है आज तो हमने पढ़ाई किया है, आज तो बहुत पढ़ा हमने सर, ऐसा होता है। इसको, इसको महसूस करना है एक बार, ऐसा होता है, ठीक है। तो जिस दिन आपने आत्मा की आवाज सुनना शुरू कर दी है ना, उस दिन आप गलत काम कर ही नहीं सकते। इसका मतलब आपके अंदर से मोह माया खत्म हो जाएगा और आप जो है ना क्या हो जाएगा, मोक्ष की प्राप्ति होगी, यानी आप जो है ना परम पिता परमेश्वर से आप मिल लोगे, यानी परमात्मा से आप मिल लोगे, भगवान से मिल लोगे, वही होता है सर, दूसरा कुछ नहीं, ठीक है। आगे बढ़े, अगला श्लोक क्या कहता है, देख मेरे दोस्त, अगला श्लोक ये कहता है, एक बार इसको फिर से देख लीजिए आप, इसको स्क्रीनशॉट लेके एक बार पढ़िएगा, ठीक है। चलिए, सत्यमेव जयते नानृतम, सत्यमेव जयते नानृतम सत्येन पंथा विदितो देवयाना।
ये ना क्रमंतस्यो हयात कामा यत्र तत्र सत्य सत्यस्य परम निधानम। ठीक है, संस्कृत है मेरे दोस्त, फलो फलो में थोड़ा सा फास्ट पढ़ना होता है, ठीक है, <laughs> पढ़िएगा इसको आप भी। तो इसमें क्या कहा जा रहा है, सत्यमेव जयते नान्यतम सत्येन पंथता विततो देवयान। फिर कहा जा रहा कि ये ना क्रमंतस्यो हयात कामा यत्र तत्र सत्यस्य परम निधानम। शब्दार्थ आपके सामने है, मतलब इसका यह हो जाता है कि सत्य की ही जीत होती है, सत्यमेव जयते। किसकी जीत होती है मेरे दोस्त? सत्य की ही जीत होती है, असत्य की नहीं, यानी झूठ की कभी नहीं होती है। सत्य से ही परमपिता परमेश्वर तक पहुंचने का मार्ग जो है ना वो विस्तृत होता है। आप सत्य के द्वारा ही परमपिता परमेश्वर तक आप पहुंच सकते हो, यानी परमात्मा तक आप पहुंच सकते हो, भगवान से आप मिल सकते हो। किसके माध्यम से मेरे दोस्त? तो सत्य के माध्यम से ही जो है ना आप मिल सकते हो। फिर क्या होता है सर, अब जिसके द्वारा ऋषिगण उस परमात्मा को प्राप्त करना चाहते हैं, किसके द्वारा मेरे दोस्त? तो सत्य के द्वारा। और सत्य के द्वारा भी हमारे वो प्राप्त नहीं करते, वो तपस्या करते हैं, सत्य के बिना पर वो तपस्या करते हैं, ठीक है। तो भैया हमारे वो सत्य के द्वारा ना किसके, किसको प्राप्त करना चाहते हैं? परमात्मा को प्राप्त करना चाहते हैं। अर्थात अपने आत्म कल्याण के लिए जिस सत्य मार्ग का ऋषि अनुसरण करते हैं वही सत्य ईश्वर तक पहुंचने का सच्चा मार्ग है। ऋषिगण झूठ नहीं बोलते, है ना, ऋषिगण कोई ऐसा काम नहीं करते जिससे जो है ना जन कल्याण नहीं हो, ठीक है, या फिर दूसरे के ऊपर जो है ना गलत प्रभाव पड़े। हम आजकल के ऋषियों की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, हम आजकल के ऋषियों की बात नहीं कर रहे हैं, हम पहले के ऋषियों की बात कर रहे हैं। ये जब लिखा गया होगा तब, ये जब लिखा गया होगा ना तो उस समय एग्जाम्पल देके लिखा गया होगा। आज के ऋषियों की बात नहीं सर, आज के ऋषि तो बस मुंह खोला जहर उगला, है ना, दो पक्षों को लड़ाया, ऐसा आजकल के ऋषि हो गए जो जन कल्याणी तो हो ही नहीं सकता सर, और वो ऋषि नहीं हो सकते, ठीक है। तो वही वाला बात है सर। तो ये पहले के ऋषियों की बात हो रही है मेरे दोस्त। तो ऋषि जिस पथ का अनुसरण करते थे, पर हम करते थे कह दे, कह देंगे सर, आज की बात नहीं कर रहे हैं सर, ठीक है। तो जिस मतलब ऋषि जो है ना जिसका अनुसरण करते थे, ठीक है, किसको प्राप्त करने के लिए, ईश्वर को प्राप्त करने के लिए भी हमारे वही एक सच्चा मार्ग हो सकता है। और वो मार्ग कैस, किसका है मेरे दोस्त? तो सत्य का मार्ग है। किसका मार्ग है? सत्य का मार्ग है। बात क्लियर सर? अब हम लोग बात करते हैं कि ये किससे लिया गया है। तो ये श्लोक जो है ना ये मुंडकोपनिषद से लिया गया सर। किससे लिया गया ये? ये लिया गया है मुंडकोपनिषद से ये श्लोक लिया गया है। यानी याद रखना ये सत्यमेव जयते, या सॉरी सत्यमेव जयते कह रहे हैं सर, है ना, हाँ वही तो बात, हम वही तो सही तो बोल रहे हैं सर, है ना, गलत कहाँ बोल रहे हैं, श्लोक अपना वही ना था सर। हाँ, सत्यमेव जयते नान्यतम, ये भैया हमारे किससे लिया गया है? मुंडकोपनिषद से भैया हमारे लिया गया और मंगला पाठ से संकलित है ये। सुनो, इसमें सत्य के महत्व पर प्रकाश डाला गया है, यानी इस श्लोक पे किस पे प्रकाश डाला गया है? तो सत्य के महत्व पर जो है ना वो प्रकाश डाला गया है। और ऋषियों का संदेश है कि संसार में सत्य की ही जीत होती है, ऐसा ऋषि बोले हैं।
ठीक है ना, ऐसा ऋषि बोले हैं पहले कि सत्य की ही जीत होती है, लेकिन आजकल भैया जिसके पास पैसा है उसी की जीत होती है, ठीक है। <laughs> भाई चाहे वो कितना भी मतलब वो बुरा हो। तो संदेश दिया है कि संसार में सत्य की ही जीत होती है, असत्य या फिर झूठ की नहीं। श्लोक के माध्यम से उन्होंने बताया। इसका मतलब ये है कि ईश्वर की प्राप्ति सत्य की आराधना से ही होती है, न कि संसारिक विषय वासनाओं से। सर संसारिक सुख सुविधाओं में अगर आप लिप्त हो, संसारिक मोह माया से अगर आप जुड़े हुए हो, तो भैया हमारे ईश्वर की प्राप्ति आपको नहीं हो सकती। किसकी प्राप्ति नहीं हो सकती? ईश्वर की प्राप्ति जो है ना आपको नहीं हो सकती। उसके लिए क्या करना होगा मेरे दोस्त? सत्य का मार्ग का अनुसरण करना होगा। और सत्य का मार्ग क्या है मेरे दोस्त? मोह माया को त्याग देना, संसारिक सुख को त्याग देना, ठीक है, वो है सर अपना सत्य का मार्ग। मामला वही सर, दुनिया में जितनी भी चीजें दिखाई दे रही है वो सब झूठी है सर। वो क्या है सर? वो सब झूठी है, सच कुछ सच कुछ नहीं है सर, है ना। सच मात्र क्या है? एक सत्य है। वही वाला बात यहाँ पर ऋषिगण बता रहे हैं कि जो संसारिक विषय वासनाओं में डूबे रहने से होती है मेरे दोस्त, उससे सत्य की प्राप्ति नहीं होती है। अब संसार एक माया है तथा ईश्वर सत्य है। देख रहे हो सर, यहाँ पर कह दिया गया सर, क्या है मेरे दोस्त? संसार एक माया है, ठीक है, माया है सर, काल्पनिक जो है ना वो कह सकते हो मोह माया है, ठीक है, उसमें दूसरा कुछ नहीं है सर। ईश्वर क्या है मेरे दोस्त? ईश्वर ही सत्य है, याद रखना, प्रश्न पूछा जाएगा। इसलिए ऋषियों ने अपने उद्धार उद्धार अच्छा उद्धार के लिए सर किसका मार्ग चुना है सर? अतः ऋषियों ने सर अपने उद्धार के लिए किसका मार्ग चुना है सर? सत्य का मार्ग चुना है सर। किसका मार्ग चुना उन्होंने सर? सत्य का मार्ग चुना है और लोगों को भी सत्य का अनुसरण करने के लिए उन्होंने बताया सर। उसके बाद से अगला श्लोक जो आता है सर वो क्या कहता है? यद्या नद्यो स्यंदमाना समुद्रस्तम गच्छन्ति नाम रूपे विहाय। फिर से सुन लो मेरे दोस्त, यदा यथा नद्यम स्यंदमाना समुद्रस्तम गच्छन्ति नाम रूपे विहाय तथा विद्वानम नाम रूपाद विमुक्ता परात परम पुरुष मुपैति दिव्यम। मतलब क्या है इसका? <laughs> मतलब यही है गुरुजी कि जिस प्रकार बहती हुई नदियां समुद्र में मिलने के बाद, जिस प्रकार बहती हुई नदियां जो है ना समुद्र में मिलने के बाद क्या हो जाती है? अच्छा रुको रुको, कहाँ चले गए? हाँ ठीक है। जिस प्रकार बहती हुई नदियां जो है ना समुद्र में मिलने के बाद अपना अस्तित्व खो देती है, यानी अस्तित्व विहीन हो जाती है, वो अस्तित्व विहीन हो जाती है, अपना अस्तित्व खो देती है। अब बताओ सर, गंगा नदी जाके समुद्र में मिली है तो वहां पर वो गंगा नदी थोड़ी रही सर, वो हो गया सर समुद्र हो गया, ठीक है, वो गंगा नहीं। जमुना मिली सर, जमुना जाके उसमें विलीन हो गई सर, वो जमुना नहीं रही वहां पर, है ना, उसके पीछे है तो है। तो वही बात बताया जा रहा है, जिस प्रकार से जो है ना नदियां समुद्र में मिलने के बाद अपना अस्तित्व खो देती है, अस्तित्व विहीन हो जाती है, जो मिल जाती है जाकर के, उसी प्रकार अपना रूप त्याग कर जो है ना, सॉरी नदियां समुद्र बन जाती है। उसी प्रकार विद्वान जो है ना परम पिता परमेश्वर के दिव्य प्रकाश में मिलते ही अपने नाम रूप से मुक्त हो जाते हैं।
है ना। संसार नाम रूप से मुक्त होने का मतलब संसारिक मोह माया से क्या हो जाता है, वो बिल्कुल ही मुक्त हो जाते हैं। यही बात बताया गया। व्याख्या में देखना जरा ध्यान से क्या कहा जा रहा है कि ये वाला श्लोक भी भैया मेरे किसमें, किससे दिया गया मेरे दोस्त, तो मुंडकोपनिषद से ये वाला श्लोक भी लिया गया है, ठीक है। ये वाला श्लोक भैया मेरे किससे लिया गया है मेरे दोस्त, मुंडकोपनिषद से लिया गया। और इसमें यह बताया गया है कि जीव एवं आत्मा के बीच का इसमें संबंध जो है ना उसकी विवेचना किया गया है। ऋषि का कहना है कि जिस प्रकार प्रवाहित नदियां जो है ना समुद्र में आ, समुद्र का आकार ग्रहण कर लेती है, उसी प्रकार जो है ना विद्वान ईश्वर के दिव्य प्रकाश से मिलकर जीव योनि से मुक्त हो जाते हैं। यानी जीव भैया मेरे अभी जीव प्रजाति की बात हो रहा है, अब कोई जीव है मेरे दोस्त, इससे मुक्त हो जाते हैं। और मुक्त होकर भैया मेरे क्या हो, कहाँ चले जाते हैं, तो नदियों की भांति जीव जब संसार, संसारिक मोह माया को त्याग देते हैं तो प्रभु के दिव्य आलोक से आलोकित होते हैं। तब जीव रूप में मुक्ति पाकर भैया मेरे वो किसका रूप धारण कर लेते हैं, सत्य का रूप भैया मेरे धारण जो है ना वो कर लेते हैं। कुल मिलाकर यही है कि जब प्रभु से हम लोग मिलेंगे तो हम लोग जो है ना संसारिक मोह माया से विमुक्त होंगे तभी मिलेंगे, और जब हम मिलेंगे तो अपना अस्तित्व हम लोग खो देंगे। हम क्या थे नहीं थे उससे कोई मतलब नहीं है। जैसे नदियां जाकर समुद्र में अपना अस्तित्व खो देती हैं और जाकर वो समुद्र बन जाती है, उस प्रकार से जीव भी भैया जब परमात्मा से मिलता है तो अपना अस्तित्व वो खो देता है। और परमात्मा से मिलने का मतलब क्या है सर, सत्य से मिलना, ठीक है। परमात्मा से मिलने का मतलब क्या है बाबू मेरे, सत्य से मिलना। दूसरा कुछ है क्या, बोल भाई सब कोई, दूसरा कुछ है क्या सर, नहीं ना। तो परमात्मा से मिलने का मतलब जो है ना वो सत्य से मिलना है। बात क्लियर, इतनी सी बात समझ में आ गई। चल मेरे दोस्त, अब अगला श्लोक क्या कहता है जरा ध्यान से सुनना और प्यार से सुनना मेरे दोस्त। अगला श्लोक ये कहता है कि वेदा वेदाहमेतम पुरुषम महांतम आदित्य वर्णम तमसा प्रस्तात् तमेव विदित्वाति मृत्युमेति नान्य पंथा विदित्य विदित्य अयनाय। ठीक है, यहाँ पर विद्यते विद्यते अयनाय। ठीक है, फिर से एक बार पढ़ते हैं मेरे दोस्त। वेदांत वेदाहमेतम पुरुषम महांतम आदित्य वर्णम तमसम प्रस्तात् त्वमेव विदित्वाति मृत्युमेति नान्या पंथा विदित्य अन्याय। मतलब क्या है मेरे दोस्त कि वेद आदित्य वर्ण सूर्य के समान दिव्य रूप में विराजमान है। जैसे भैया हमारे सूर्य जो है ना विराजमान है, अपने को प्रकाश देता है, अपने को ऊर्जा प्रदान करता है, उस प्रकार जो है ना वेद अपने पास मौजूद है मेरे दोस्त। क्या मौजूद है अपने पास? वेद जो है ना वो मौजूद है। अब ज्ञानी जन उसका साक्षात्कार करते हैं, उसको पढ़ते हैं, ठीक है सर, उसका उसका जो है ना प्रकाशपूर्ण दिव्य स्वरूप वेद रूप ब्रह्म का ध्यान करके मृत्यु पर विजय प्राप्त करते हैं। यानी भैया हमारे वो वेदों का जो है ना ज्ञानार्जन करते हैं, वेद से ज्ञान अर्जन करते हैं, ठीक है सर। और उसके साथ साथ उसके दिव्य प्रकाश से जो है ना वो क्या होता है मेरे दोस्त, आ, वो उसका ध्यान करते हैं और मृत्यु पर जो है ना वो विजय प्राप्त कर लेते हैं। कौन करते हैं मेरे दोस्त? तो ऋषिगण ही करते हैं, है ना। आजकल कौन वेद पढ़ता है मेरे दोस्त, है ना, बहुत ही कम लोग वेद, वेद पढ़ते हैं, क्योंकि इसके अतिरिक्त कोई अन्य रास्ता नहीं है। अगर भैया मेरे, अगर आपको सही रास्ता सही मार्ग चाहिए मेरे दोस्त, तो आपको क्या पढ़ना होगा? आपको वेद का जो है ना वो ध्यान तो धरना ही होगा मेरे दोस्त, ठीक है। वेद के शरण में तो जाना ही होगा। तो भैया मेरे अपने को वेद पढ़ना है। चार वेद होते हैं ना सर, अथर्ववेद, सामवेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, इन चारों वेदों का ज्ञान होना जरूरी है। चारों वेद अगर पढ़ते हो भैया मेरे सत्य का ज्ञान जो है ना आपको स्वयं हो जाएगा, आप परमपिता परमेश्वर से मिल लोगे, उनसे साक्षात्कार हो जाएगा। इतनी सी बात है, दूसरा कुछ नहीं सर, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेके इसको एक बार लिखिएगा किताब कॉपी में। क्या कहा जरा सुनना, ये श्लोक जो है ना ये लिया गया सर कहाँ से सर? श्वेता श्वेतो श्वेता श्वेतरोपनिषद से, ठीक है। श्वेता श्वेतरोपनिषद से भैया हमारी ये लिया गया है। इसमें वेद स्वरूप परमपिता परमेश्वर के विषय में जो है ना कहा गया है। ऋषियों का यह मानना है कि ईश्वर की प्रकाश, ईश्वर जो है ना वो प्रकाश के पुंज की भांति है, ईश्वर ही प्रकाश के पुंज है, उन्हीं के दिव्य आलोक से सारा संसार आलोकित होता है। अब ज्ञानी जन जो है ना उस वेद स्वरूप परम ब्रह्म का साक्षात्कार करके संसारिक विषय वासनाओं से मुक्ति पाते हैं और वेदों ने उसी आदित्य वर्ण सूर्य के समान जो है ना दिव्य प्रकाश वाले, ठीक है, दिव्य प्रकाश वाले प्रभु का गुणगान जो है ना वो किया गया है। दूसरा कुछ नहीं इसमें है सर, ठीक है। देखो वेद जो है ना एक आप कह सकते हो ज्ञान का भंडार है। वेद क्या है मेरे दोस्त? एक ज्ञान का भंडार है, ठीक है। और एक जो है ना आप कह सकते हो दिव्य प्रकाश भी हमारे ज्ञान का दिव्य प्रकाश ईश्वर की भांति है वो। अगर उसका हम लोग जो है ना ज्ञान अर्जन करते हैं तो हमें सत्य की प्राप्ति होगी और हमें जो है ना सही मार्ग पर चलने का जो है ना वो क्या मिलेगा सर? अपने को ज्ञान मिलेगा। अपने को क्या करना है मेरे दोस्त? सही मार्ग पर चलने के लिए अपने को वेद के शरण में जाना होगा, अपने को वेद के शरण में जाना होगा। उसी के बारे में इसमें व्याख्या किया गया। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और इसको एक बार फिर से पढ़ना, ठीक है मेरे दोस्त। इसमें किसी प्रकार का अगर कोई दिक्कत होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, ठीक है मेरे भाई। चलिए तब तक के लिए बाय बाय सबको, गुड नाइट, शुभ रात्रि। फिर मिलेंगे हम लोग सर ट्यूसडे को मिलेंगे, ठीक है, शाम में, यानी कल मिलते हैं हम लोग शाम में। तब तक के लिए बाय बाय। कल सुबह की क्लासेस बाबू मेरे नहीं होगी, ठीक है, यानी मंगल के सुबह की क्लासेस बाबू मेरे नहीं होगी, शाम में सीधी क्लासेस होगी। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट, शुभ रात्रि, take care, okay, thank you.